Hello and welcome back. Market में आज हमने एक पॉजिटिव सेशन देखा है। Nifty में हमने करीब 18,202 का क्लोज देखा है और 85 पॉइंट की एक अच्छी बढ़त Nifty में देखने को मिली। वही bank Nifty में हमने करीब 41,685 के आसपास का क्लोज देखा है, जहां पे हमने करीब सवा चार सौ पॉइंट की एक अच्छी बढ़त bank Nifty में देखी। तो नेट नेट एक अच्छा पॉजिटिव सेशन सुबह से ही आज देखने को मिला। In fact back to back ये तीसरा दिन था जब Nifty पॉजिटिव टेरिटरी में आज क्लोज हुआ है। और प्योरली टेक्निकल फ्रंट्स पे अगर देखें तो पिछले कुछ दिन से अठारह हजार से अठारह हजार पचास से अठारह हजार दो सौ के आसपास का एक हर्डल जोन बना हुआ था Nifty के लिए और उसी रेंज में हमको बिल्कुल चार सेशन से हम उसी रेंज में कंसोलिडेशन देख रहे थे। आज फाइनली उसके ऊपर हमको क्लोज आता हुआ दिखा है, जो कि अठारह हजार दो सौ दो का एक अच्छा पॉजिटिव टेक्निकल क्लोज इसको कह सकते हैं। इसके इसको इतना बुलिश इसलिए माना जा सकता है क्योंकि जिस तरह का पैटर्न हमको डेली चार्ट पे देखने को मिला है, जिसका हमने हमारे पिछले वीडियो में जिक्र भी किया था कि एक, एक cup and handle formation Nifty में बना है डेली चार्ट पे और काफ़ी लंबे स्पैन का ये फॉर्मेशन है, करीब अप्रैल 2022 से लेके अभी तक का ये पूरा फॉर्मेशन है। तो उसका ब्रेकआउट कहीं ना कहीं देने का अटेम्प्ट Nifty करता हुआ दिख रहा है। और पिछले तीन चार सेशन से जैसा मैंने कहा कि अठारह हज़ार पचास, अठारह हज़ार दो सौ इस रेंज में हमको एक कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा था, बुलिश कंसोलिडेशन, और आज उस रेंज के बाहर निकल के क्लोज होने में Nifty कामयाब हुआ है। तो इसलिए इसको एक अच्छा पॉजिटिव टेक्निकल क्लोज कह लीजिए या अच्छा ब्रेकआउट कह सकते हैं। एवरेजेस के फ्रंट पे अगर देखें तो फाइव डेज एवरेज के ऊपर कंसिस्टेंटली Nifty मेंटेन करने में आज भी कामयाब हुआ है और फाइव डेज एवरेज भी अपनी thirty nine twenty six days average के ऊपर कामयाब हुआ है सस्टेन होने में। तो एक अच्छा पॉजिटिव अंडरटोन मार्केट में क्लियरली देखने को मिल रहा है। वीकली चार्ट पे अगर हम नजर डालें तो वीकली चार्ट पे भी कुछ इसी तरह का सेटअप हमको नजर आएगा। वीकली चार्ट पे भी ये जो एक ट्रेंड लाइन है उसका एक ब्रेकआउट कहीं ना कहीं आता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि आज का इस वीक का पहला ही दिन है मंडे का, लेकिन फिर भी एक अच्छा टेक्निकल सेटअप इसको कह सकते हैं ऑन वीकली चार्ट। एक और अगर ट्रेंड लाइन की अगर हम बात करें वीकली चार्ट के सेटअप पे तो उसका ब्रेकआउट ऑलरेडी प्रीवियस वीक में हमने आता हुआ देखा था, फोर्थ ऑफ November को जो क्लोज हमने देखा था Nifty में, तो वो वीकली चार्ट का क्लोज था जहां पे अठारह हजार एक सौ सत्रह का Nifty ने क्लोज दिया था, वो इटसेल्फ एक वीकली चार्ट पे ब्रेकआउट क्लोज था। तो नेट नेट एक अच्छा पॉजिटिव अंडरटोन मार्केट में देखने को मिल रहा है। बाकी मोमेंटम इंडिकेटर्स जो है वहां पे भी एक पॉजिटिविटी हमको देखने को मिल रही है और ओवरऑल पार्टिसिपेशन भी अच्छा देखने को मिल रहा है। काफ़ी सारे सेक्टर्स आउट परफॉर्म करते हुए नजर आ रहे हैं। बैंकिंग में आज हमने बहुत अच्छा एक्शन देखा, तो one by one sectoral churning भी हमको देखने को मिल रहा है। तो नेट नेट एक अच्छा पॉजिटिव अंडरटोन मार्केट में देखने को मिल रहा है। On the lower side Nifty के अगर सपोर्ट की बात करें तो अठारह हजार और सत्रह आठ सौ पचास ये दो अच्छे सपोर्ट है Nifty के लिए on the lower side. On the higher side Nifty के लिए जो रेजिस्टेंस बनेगा वो करीब अठारह हज़ार पाँच सौ के आसपास का बनेगा और उसको अगर टेकआउट करने में Nifty कामयाब हो जाता है तो फिर ये रैली अठारह हज़ार आठ सौ आठ सौ पचास तक भी एक्सटेंड हो सकती है। इस तरह के ब्रेकआउट्स यूजुअली काफ़ी अच्छी तरह के अच्छी तरीके से अनफोल्ड होते हुए देखे गए हिस्टोरिकली। तो देखते हैं आने वाले कुछ सेशंस में किस तरह के क्यूज मिलते हैं, ग्लोबल क्यूज, लेकिन Nifty का टेक्निकल सेटअप काफ़ी पॉजिटिव नजर आ रहा है। Bank Nifty की अगर हम बात करें तो bank Nifty में हमने जैसा मैंने कहा कि 41,685 के आसपास का क्लोज देखा है, जो कि सवा चार सौ पॉइंट की एक अच्छी बढ़त bank Nifty में हमने देखी। तो यहाँ पे भी बिल्कुल Nifty की तरह एक फॉर्मेशन हमको देखने को मिल रहा है। एक काफ़ी बड़े स्पैन का ये फॉर्मेशन है चार्ट का, डेली चार्ट पे। तो इसका इसके पहले भी दो तीन बार Nifty इसी जोन से रिवर्स, bank Nifty माफ कीजिए, इसी जोन से रिवर्स हुआ था और forty one thousand eight fifty एक ऐसा क्रूशल हर्डल लेवल अभी बन गया है इंडेक्स के लिए, जिसके ऊपर अगर ये किसी कारणवश अगर सस्टेन हो जाता है bank Nifty तो हमको एक बहुत स्ट्रांग रैली बैंक इंडेक्स में देखने को मिल सकती है, क्योंकि ये पूरे स्पैन का जो एक पूरा एक major trend line, resistance trend line है, उसका वो ब्रेकआउट माना जाएगा। तो काफ़ी क्रूशल लेवल पे आके bank Nifty खड़ा हुआ है और देखते हैं आने वाले एक दो दिन में किस तरह से वर्कआउट होता है, ये प्ले पैन आउट होता है मार्केट। लेकिन जो सेटअप हमको देखने को मिला है वो काफ़ी स्ट्रांग देखने को मिल रहा है। फाइव डेज एवरेज के ऊपर कंसिस्टेंटली bank Nifty मेंटेन कर रहा है और फाइव डेज एवरेज भी बाकी दो एवरेजेस के ऊपर सस्टेन होने में कामयाब हुआ है। और पिछले कुछ सेशंस की अगर बात करें तो ये हाईएस्ट क्लोजिंग बैंक इंडेक्स का हम कह सकते हैं, जो कि डेली चार्ट पे हमको देखने को मिल रहा है। वीकली चार्ट की अगर बात करें तो बिल्कुल उसी तरह का सेटअप वीकली चार्ट पे भी है और काफ़ी सारे प्रीवियस ओकेजन्स पे इसी जोन पे आके bank Nifty में हमने एक रिवर्सल आता हुआ देखा था। तो डेली चार्ट कह लीजिए या वीकली चार्ट, forty one thousand eight fifty, forty one thousand nine hundred, ये एक बहुत स्ट्रांग हर्डल जोन इंडेक्स के लिए बना हुआ है। तो इसको अगर सरपास कर जाएगा तो हम एक बहुत स्ट्रांग रैली इंडेक्स में आता हुआ देख सकते हैं और जिसके जिसके थोड़े से एक हमको देखने को भी मिल रहा है मोमेंटम वाइज। आज के सेशन में हमने काफ़ी सारे बैंकिंग स्टॉक्स में बहुत अच्छी रैली देखी है और काफ़ी सारे बैंकिंग के रिजल्ट्स भी अच्छे नोट पे हमको देखने को मिल रहे हैं, स्पेशली पीएसयू बैंक्स जो प्रीवियसली अपने रिजल्ट फ्रंट पे उतना अच्छा दमदार प्रदर्शन नहीं दिखा पा रहे थे, उनके अभी बहुत अच्छे रिजल्ट्स हमको देखने को मिल रहे हैं। तो देखते हैं किस तरह से ये मोमेंटम बरकरार रहता है, लेकिन टेक्निकली स्पीकिंग काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस forty one eight fifty, forty one nine hundred का है, उसके ऊपर एक बहुत स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट हमको देखने को मिल सकता है। इमीडिएट सपोर्ट की अगर बात करें तो on the lower side bank Nifty के लिए जो सपोर्ट है वो करीब फोर्टी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड से लेके फोर्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड के रेंज में एक अच्छा सपोर्ट है, क्योंकि पिछले सात आठ दस सेशन से जो एक कंसोलिडेशन हम देख रहे हैं उसका जो लोअर रेंज है वो करीब चालीस हज़ार सात सौ आठ सौ के रेंज में आता है। ऑन द हायर साइड जैसा मैंने कहा कि forty one thousand eight fifty nine hundred अगर टेकआउट होता है तो वहाँ से फिर हमको करीब करीब डेढ़ से दो हज़ार पॉइंट की rally on the higher side बिल्कुल शॉर्ट टर्म में देखने को मिल सकती है। तो ये काफ़ी सारा डिपेंड करेगा कि किस तरह का ब्रेकआउट क्लोज हमको मिलता है। अगर वो ब्रेकआउट क्लोज देने में bank Nifty कामयाब हो जाता है तो एक स्ट्रॉन्ग रैली बिल्कुल रूल आउट नहीं कर सकते। तो देखते हैं किस तरह से ग्लोबल क्यूज मिलते हैं, लेकिन आने वाले आ, लगता है कि आ, कुछ दिनों में एक अच्छा स्ट्रॉन्ग आउट परफॉर्मेंस Nifty और bank Nifty दोनों में ही देखने को मिल सकता है।